नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सबका स्वागत है। आज जो है का जो प्रोग्राम है वो है Azadi Ka Amrit Mahotsav और ये महोत्सव जो है पूरा देश मना रहा है और ये महोत्सव जो है 12 मार्च 2021 से शुरू हुआ, जब दांडी मार्च जो हमारे, जब गांधी जी ने दांडी की यात्रा शुरू की थी तब से इसको मतलब उस तिथि से इसको मनाया जा रहा है। 2021 से इसको मनाना शुरू किया गया और 15 अगस्त 2023 तक इस महोत्सव को मनाया जाएगा। और उसके बाद फिर हमने ये इस पर भी चर्चा की कि विकास किन किन घटकों पर आधारित है और थोड़ी सी हमने भारत की विकास यात्रा पर भी हमने चर्चा की, जिसमें सर ने योजना आयोग के बारे में बात बताया हमें और फिर हमने वो उस योजना आयोग को कैसे बदल के जो है नीति आयोग में परिवर्तित कर दिया गया और वो नीति आयोग के क्या एम्स हैं उसके बारे में भी सर ने हमें बताया। फिर हम बात कर रहे थे नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के बारे में कि वहाँ का विकास, वहाँ पे किस प्रकार का विकास किया जा रहा है और किस तरह का विकास हो रहा है, उस पर ही हम अपनी चर्चा जारी रखते हैं।
राज्यों के बारे
और सर कुछ और इन्फॉर्मेशन उसके बारे में हमारे शिक्षार्थियों को दीजिए।
में। मैं ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहा था कि सड़कों का वहाँ जाल बिछाया जा रहा है, पुलों का निर्माण किया जा रहा है और पुलों के निर्माण के साथ-साथ मैं एक चीज़ और बताऊँ कि कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए वहाँ पर 10 एयरपोर्ट्स को तो दोबारा से अपग्रेड किया गया है, 10 हवाई अड्डों को अपग्रेड किया गया है और कुछ नए हवाई अड्डों के निर्माण को स्वीकार किया गया है, जिसमें तेजू और लैंगपोई, इन दो हवाई अड्डों के निर्माण को भी स्वीकार किया गया है।
जी।
और हवाई संपर्क बनने से या वायु मार्ग के संपर्क बनने से क्या होता है कि समय की बचत होती है, ऊर्जा की बचत होती है और इससे टूरिज्म भी बढ़ता है। और पर्यटन इस क्षेत्र के लिए बहुत बड़ा एक आर्थिक संसाधन है। अगर यहाँ पर्यटन बढ़ेगा, निश्चित रूप से यहाँ लोगों का आवागमन जब होगा तो यहाँ की संस्कृति वहाँ तक पहुँचेगी और देश में भी एकता, जो विविधता में एकता है, उसको और बल मिलेगा। तो ये प्रयास किया जा रहा है कि वहाँ पर, मैं आपको सिक्किम के बारे में बताऊँ, सिक्किम में भी पाक्योंग जो है नया एयरपोर्ट विकसित किया गया। ये पाक्योंग जो नया एयरपोर्ट विकसित किया गया, ये गंगटोक से केवल 35 किलोमीटर की दूरी पर है। पहले सिक्किम में जाने के लिए आपको बागडोगरा इस्तेमाल करना पड़ता था बंगाल में, फिर बागडोगरा से आप बाई बस जाते थे, लेकिन अब पाक्योंग तक आप जा सकते हैं और 35 किलोमीटर की दूरी तय करके आप गंगटोक आ जाते हैं और उस तरह से आप कर सकते
बागडोगरा में आना पड़ता जी। गैंगटॉक गैंगटॉक वैसे भी अ, मतलब टूरिस्ट आकर्षण जी।
हैं। टूरिस्ट आकर्षण बहुत बड़ा आकर्षण है। और जो नॉर्थ ईस्ट काउंसिल है, इसने बिजली उत्पादन पर भी वहाँ बहुत ध्यान केंद्रित किया। और ये एक सुखद सूचना है कि छः सौ पचानवे मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी का योगदान इसी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल ने दिया है। छः सौ पचानवे मेगावाट बिजली वहाँ अधिक उत्पादन अब हो रहा है पहले से, तो ये बहुत बड़ा योगदान है।
जी।
इसके बाद एक पॉलिसी बनी act east policy. Act east policy का मतलब पूर्व की ओर देखना हमें। तो एक्ट पॉलिसी के अंतर्गत केंद्रीय सरकार ने तीन सीज पर बहुत ध्यान दिया। तीन सीज, सी अल्फा, हाँ, C is for culture, C is for commerce, C is for connectivity.
सी फॉर जी, alphabet culture, ji जी,
तो इन तीन सीज पर बहुत ध्यान केंद्रित किया गया, तो कल्चर को भी विकास मिला। जैसे मुझे हैंडलूम और हेरिटेज म्यूजियम एक आसाम में खड़ा किया गया, तो ये कल्चर को बचाने के लिए। नृत्य यहाँ के, अब आप गणतंत्र दिवस की परेड देखें या और जितने कार्यक्रम हैं, संस्कृति को विकास मिल रहा है। वहाँ पर भी जो सांस्कृतिक केंद्रों की स्थापना की गई है। तो कहने का मतलब वहाँ की संस्कृति को, क्योंकि वो लोग बहुत संवेदनशील हैं अपनी संस्कृति के प्रति। मिजोरम मिजोज का अपना प्रदेश है, वो अपनी संस्कृति के साथ कोई समझौता और कोई परिवर्तन नहीं चाहते, लेकिन क्योंकि देश के विकास के साथ भी उन्हें जुड़ना है और उनकी संस्कृति को बचाना भी है, उसकी संस्कृति को संरक्षित भी रखना है, तो इस प्रकार से वो सारी सुविधाएं वहाँ पर उपलब्ध हैं ताकि अपनी संस्कृति, अपनी भाषा, अपने तीज त्यौहार, अपने फेस्टिवल्स वो मना सकें। तो ये एक काम किया गया, पहला तो कल्चर पर, दूसरा कॉमर्स पर। कॉमर्स का मतलब व्यापार, और व्यापार का मतलब है वहाँ का जो कृषि उत्पादन है उसको लाया जाए, मंडियों में बेचा जाए। ख़ास तौर से जो हमारी ईस्टर्न स्टेट्स हैं उसके लिए ये व्यापार का मतलब बहुत बड़ी मार्केट है उपलब्ध व्यापार करने के लिए। और जो साउथ ईस्ट कंट्रीज़ हैं उनके लिए भी यहीं से रास्ता जाता है। तो act India, act east policy के अंतर्गत जहां कल्चर, कॉमर्स और कनेक्टिविटी, अब कनेक्टिविटी में तीनों चीज़ें आती हैं, रेल मार्ग को मजबूत करना, वायु मार्ग को मजबूत करना, जल मार्ग को मजबूत करना, और इसके अलावा कनेक्टिविटी में इंटरनेट भी आता है, टेलीफोन भी आता है। कनेक्टिविटी का मतलब संपर्क, आपका किसी भी माध्यम से संपर्क बने, तो ये इस पर ध्यान दिया गया।
संपर्क साधना किसी भी जी।
अगर आप देखें डेवलपमेंट के लिए और एक चीज़ जो की गई कि नेशनल बैम्बू मिशन के अंतर्गत, नेशनल बैम्बू मिशन के अंतर्गत वहाँ पर अब त्रिपुरा में बहुत बड़ा पोटेंशियल है बैम्बू उत्पादन का, बहुत बड़ा पोटेंशियल है, तो उस पर ध्यान केंद्रित किया गया और बैम्बू प्रोडक्शन को और उस पर आधारित उद्योगों को बाँस पर जो आधारित उद्योग हो सकते हैं, उन उद्योगों को वहाँ लोकलाइज स्थापित करने की कोशिश की गई। अब नेशनल बैम्बू मिशन के अंतर्गत जहाँ बैम्बू का उत्पादन बढ़ेगा और वहाँ पे उद्योग स्थापित होंगे तो आप मानकर चले कि वहाँ पर रोज़गार के अवसर भी बढ़ेंगे। और जब रोज़गार के अवसर बढ़ेंगे तो लोगों के जीवन स्तर में सुधार भी आएगा। तो यही है विकास की यात्रा।
जी।
एक नेशनल बैम्बू मिशन या वहाँ का वेजिटेशन, वहाँ की फिशरीज, वहाँ की फॉरेस्ट्री, ये सब चीज़ें वो हैं जिस पर ध्यान केंद्रित किया गया, क्योंकि कॉमर्स के अंतर्गत आते हैं। दिमपुर बहुत बड़ा एक व्यापारिक केंद्र है और दिमपुर से पूरे ईस्टर्न कंट्रीज, ईस्टर्न स्टेट्स को हम व्यापार के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कहने का अभिप्राय ये है कि एनईसी पूर्वोत्तर परिषद के माध्यम से भी, नेशनल नॉर्थ ईस्ट काउंसिल के माध्यम से भी, और जो मंत्रालय बना नॉर्थ ईस्ट विकास के लिए उसके माध्यम से भी, नेशनल बैम्बू मिशन के अलग अलग मिशंस के माध्यम से वहाँ पर फिशरी, फॉरेस्ट्री, वेजिटेशन और बैम्बू उत्पादन बढ़ाने के लिए काम चल रहा है। और मैं आपको बताऊँ, पानी के लिए मणिपुर में एक जल जीवन मिशन प्रारंभ किया गया। वाटर कंजर्वेशन होगा, आप जिसे कहें कि वर्षा का जल संग्रहित होगा और उससे फिर पीने का पानी टैप के द्वारा सभी घरों तक पहुंचेगा। तो ये विकास के सारे वो उदाहरण हैं कि किस किस तरीके से ये नेशनल जो जल जीवन मिशन है, ये इधर भी ज़रूरत है पानी के संरक्षण की, तो सारे देश में ज़रूरत है, लेकिन मणिपुर में इसको हमने लागू कर दिया कि जल मिशन वहाँ चलेगा। इसी प्रकार से एक्सप्रेस हाईवे के निर्माण के लिए जैसे बात करते हैं, एक्सप्रेस का मतलब जो तीव्र गति से, तो 1300 किलोमीटर हाईवे इस क्षेत्र में बन रहा है। जहाँ 10,000 किलोमीटर राजमार्ग बन रहे हैं, वो 1300 किलोमीटर हाईवे भी इस क्षेत्र में बन रहा है। और निश्चित रूप से इससे कनेक्टिविटी जो तीसरा सी है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। और अगर आप देखें कि विकास कार्यों को अगर हम देखते हैं तो सबसे बड़ा इंडिया का रेल कम रोड ब्रिज बना है इस क्षेत्र में, जिसकी लंबाई लगभग मेरा ख्याल 4.5 किलोमीटर है और प्रधानमंत्री ने इसका उद्घाटन किया है। और डिब्रूगढ़ को, आसाम के डिब्रूगढ़ से ये अगर अरुणाचल प्रदेश में धेमजी तक जोड़ता है, धेमजी डिस्ट्रिक्ट है उस तक इस राजमार्ग जोड़ता है। तो आप देखें कि इतना बड़ा रेल भी और रेल के साथ उसी पुल पर रेल मार्ग भी आ, ये सड़क मार्ग भी।
बस भी चले, रेल मार्ग भी, बस सड़क मार्ग भी
तो दोनों रेल कम रोड ब्रिज बना है ये जोड़ रहा है इस समय 4.94 किलोमीटर लॉन्ग ब्रिज है ये। और ये और एक और दूसरा ब्रिज ब्रह्मपुत्र पे बन रहा है जो अगर आप नोट करें तो ये आपको जोड़ेगा ये बहुत बड़ा मिजोरम को जोड़ेगा सीधा सीधा किसके साथ? असम के साथ। तो इस प्रकार से हमारे देश में इन राज्यों में विकास को गति देने के लिए सड़कों का भी जल मार्ग का भी और वायु मार्ग का भी। मैंने बताया बारह एयरपोर्ट वहाँ विकसित और नवीकरण और उनका वो किया जा रहा है। ये जो सबसे बड़ा एक और रोड ब्रिज बन रहा है, अब रोड ब्रिज है इसका मतलब किस पर बनेगा? ये नदी पर बनेगा। ये इतना बड़ा ब्रिज है कि ये डिब्रूगढ़ से शुरू होके और मेघालय तक जाएगा, फुलबारी से। तो फुलबारी को उसको जब जोड़ेगा तो इससे यात्रा का समय लगभग चार घंटे कम हो जाता है।
कम हो जाएगा।
चार घंटे आप समझ सकते हैं कि बहुत बड़ा एक समय बचता है, जिससे इसी प्रकार से और बहुत से विकास के उस क्षेत्र के लिए कार्यक्रम किए गए हैं, जिसमें इकोनॉमिकली बैकवर्ड जो एरिया हैं उनको तेज़ी से गति करने के लिए कुछ योजनाएँ बनाई गई हैं, जो आपको मैं बताऊँ, अगर आप आसाम का केस लेते हैं। अब मैं आपको संक्षेप में एक एक राज्य को लेता जाऊँगा और हम इन आठों राज्यों के बारे में बात करेंगे और समय अगर रहा तो हम जम्मू कश्मीर पर भी चर्चा करेंगे।
जी। हम गुजरात पर भी चर्चा कर सकते हैं अगर समय रहा तो।
हाँ चर्चा कर सकते हैं। हाँ नहीं, वो तो विभिन्न क्षेत्रों में जहाँ भी आप कहेंगे, क्योंकि मैं उस तरह से चाहता हूँ कि जितनी जानकारी पहुँच सके लोगों तक, क्योंकि विकास की यात्रा केवल पूर्वोत्तर राज्यों के लिए कोई ऐसी अलग से ऐसा नहीं है, पूरा देश विकसित हो रहा है, पूरे देश में।
जी जी। विकास के लिए। लेकिन पूर्वोत्तर राज्यों में आठ हाँ इसलिए पिछड़ा रहा जी।
हाँ उसकी मुझे इसलिए कि वो बहुत समय तक पिछड़ा रहा और अब वो विकास के रास्ते पर है, रास्ते पर है।
विकास के रास्ते पर है जी।
तो सबसे बड़ी चीज़ कि आसाम में अगर हम देखें तो कामाख्या मंदिर है और कामाख्या मंदिर में बहुत से लोग अपनी आस्था के कारण से आते हैं, तो पर्यटन को बहुत बढ़ावा मिलता है। और दूसरी बात, असम बहुत प्रॉस्परस हो सकता था, लेकिन वहाँ पर कुछ बाहरी लोगों के, जिसे हम समस्या ही कहते हैं, बाहरी लोगों की समस्या रही, उसके लिए आंदोलन हुए। उन लोगों पर आंदोलन के कारण से विकास बाधित हुआ और बाधित नहीं हुआ बल्कि विकास की दर बहुत कम हो गई। अब पुनः उस पर काम किया जा रहा है कि वो क्षेत्र जहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों की प्रचुरता है, प्राकृतिक संसाधन खूब हैं, मानवीय संसाधन भी आसाम में काफ़ी हैं, तो हम किस तरह से किया जाए, तो वहाँ दो तो ब्रह्मपुत्र पर ब्रिज बन रहे हैं बहुत बड़े, ये कनेक्टिविटी करेंगे आसाम की पूर्वोत्तर राज्यों के साथ, एक बात। दूसरा, पाँच मेगा प्रोजेक्ट वहाँ डेवलपमेंट के शुरू किए गए हैं, जिसकी कास्ट 3222 करोड़ रुपए है। 3222 करोड़, 3222 करोड़ रुपए का वहाँ लागत से पाँच मेगा प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं और इन मेगा प्रोजेक्ट्स के माध्यम से वहाँ पर जहाँ सड़कों का जाल बिछेगा, वहाँ मैं आपको बताऊँ, मेट्रो असम में गुवाहाटी में दी गई है। गुवाहाटी मेट्रो योजना पर इस समय काम चल रहा है। आप अगर देखें तो इस समय जीएस जीएसडीए जो सकल घरेलू उत्पादन है असम का, वो चार पॉइंट ज़ीरो नौ ट्रिलियन रुपीस का है। बहुत बड़ा अमाउंट है ये, चार दशमलव ज़ीरो नौ trillion, not million, not billion, but trillion rupees का हमारा वहाँ पर घरेलू सकल उत्पादन है।
trillion.
और वहाँ पर जो विकास बाधित हुआ राजनीतिक अस्थिरता के कारण से या आंदोलनों के कारण से या जिन्हें बाहरी लोगों का वो कहते हैं कि उससे प्रभावित हुआ, वो सारी समस्याओं से अब निजात दिलाकर उसके विकास को बढ़ाया जा रहा है। एट प्रेजेंट फोकस गवर्नमेंट का किस चीज़ पे है कि वहाँ इंटरनल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो विकसित हो, निश्चित रूप से उसमें सड़कें आती हैं, पुल बने और उसके बाद वहाँ की कनेक्टिविटी के लिए हवाई यात्रा सुलभ हो और सहज हो। तो वहाँ एक अंतर्राष्ट्रीय, वो जिसे कहना चाहिए कि बहुत बड़ा हवाई अड्डा है गुवाहाटी में, वो जोड़ता है। और इसके अलावा भी शिलोंग में भी पूर्वोत्तर में देखें तो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वहाँ पर भी। तो ये नहीं कि पूर्वोत्तर कटा हुआ है, उन दोनों पर भी उसका। और देखें तो मैंने जो बार बार कह रहा हूँ कि इंटरनल वाटर ट्रांसपोर्ट को भी वहाँ पर ध्यान में लाया गया है कि क्या हम ऐसी योजना नहीं बना सकते कि जो नदियाँ वहाँ बहती हैं उसके पानी के बहाव को हम इस्तेमाल करें एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए, एक स्थान से दूसरे स्थान पर माल को ले जाने के लिए, जो कि बहुत सस्ता पड़ेगा। तो उस पर भी अब काम चल रहा है। और अगर आप समअप करना चाहूँ आसाम को मैं, तो गुवाहाटी मेट्रो रेल, हेरिटेज और हैंडलूम म्यूजियम वहाँ बना चुका, बन चुका है। दो ब्रिज जो ब्रह्मपुत्र पे बन रहे हैं और पांच मेगा प्रोजेक्ट ऑफ डेवलपमेंट जो 3222 करोड़ की लागत से होंगे। ये विकास के काम इस समय वर्तमान में आसाम में चल रहे हैं। इसके बाद मैं सिक्किम को लेता हूँ। सिक्किम भी पर्यटन के हिसाब से बहुत आकर्षक स्थान है पर्यटकों के लिए, दुनिया भर के पर्यटक वहाँ पहुँचते हैं। तो वहाँ पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, जैसे मैंने पूर्व में आपको बताया कि वहाँ पर पाकयांग नाम से एक नया एयरपोर्ट विकसित किया गया है जो अट्ठारह से ऑपरेशनल है, कार्य कर रहा है। इससे पहले बागडोगरा से जाते थे, लेकिन अब पाक्योंग तक आप सीधे जा सकते हैं और पाक्योंग की सिक्किम से दूरी केवल 35 किलोमीटर है। और सड़क मार्ग से अगर आप जाएँ, रेल मार्ग से तो आपको सिर्फ़ जलपाईगुड़ी और सिलीगुड़ी तक ही पहुँचना है। जलपाईगुड़ी और सिलीपाईगुड़ी के, सिलीगुड़ी के बाद आपको केवल सड़क मार्ग से ही सिक्किम तक पहुँचना होता है। लेकिन अगर आप सिक्किम में जा रहे हैं तो राष्ट्रीय राजमार्ग इकतीस ए जो इसको जोड़ता है, वो इतना खूबसूरत है कि उस राजमार्ग के एक तरफ़ निरंतर ग्रीनरी के साथ साथ तीस्ता नदी बहती है। और ये तीस्ता नदी जो खूबसूरती देती है, वो एक आकर्षण का अतिरिक्त कारण बनता है और उससे लोगों को सिक्किम में जो सड़क मार्ग से जाना है, वो भी बहुत सुखद लगता है। लेकिन अब वहाँ पर रेल मार्ग अभी उपलब्ध नहीं है वहाँ तक। वहाँ पर हवाई मार्ग से मैं बता दिया आपको कि पाक्योंग एयरपोर्ट तो ये दो साधन वहाँ विकसित किए गए हैं। और वहाँ टूरिज़्म को बढ़ावा देने के लिए और क्या किया जा रहा है? वहाँ देवराली में, जो कि एक टूरिस्ट प्लेस के बिल्कुल नज़दीक जगह है, मल्टी लेवल पार्किंग की सुविधा जुटाई जा रही है, ताकि जो आने वाले यात्री हैं, पर्यटक हैं, उनकी गाड़ियाँ, टैक्सी वो सड़कों पर पार्क ना हो, बल्कि उस मल्टी लेवल पार्किंग में उनको स्थान मिल जाएगा तो आपकी सड़कें खूबसूरत भी रहेंगी और खुली भी रहेंगी। दूसरी बात, क्योंकि वहाँ का एक प्राकृतिक सौंदर्य है तो गंगटोक से नैनपांग एक बहुत नज़दीक जगह है। नैनपांग में एक वाकवे बनाया जा रहा है, जहाँ आप सिर्फ़ पैदल चलकर जाएँगे और वो दोनों तरफ़ बहुत खूबसूरत दृश्य देखने को मिलेंगे और दोनों तरफ़ जितनी भी सुविधाएँ पर्यटकों को चाहिए वो भी उपलब्ध करवाई जा रही हैं। तो नैनपांग एक नया ऐसा वाकवे निर्मित किया जा रहा है, लगभग निर्मित है वो इस समय, कि जहाँ पर्यटक आराम से जा सकते हैं और सौंदर्य का आनंद ले सकते हैं। इसी प्रकार से देवराली में ही एक पेडेस्ट्रियन फ्लाईओवर बनाया जा रहा है सड़क पर इधर से उधर जाने के लिए। आप ये समझ सकते हैं कि पर्यटकों को भी रुकावट ना हो और जो पैदल यात्री हैं वो एक तरफ़ से दूसरी तरफ़ जा सकें। तो ये वो चीज़ें हैं जो विकास को सुनिश्चित करती हैं और निश्चित रूप से वहाँ के जो स्लम एरियाज़ हैं वहाँ पर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स, हाउसिंग कॉलोनी विकसित की जा रही हैं ताकि स्लम भी समाप्त हो जाएँ और लोगों को रहने के लिए अपने मकान उपलब्ध हो जाएँ। तो ये सिक्किम का विकास इस तरह से किया जा रहा है। अब अगर आप देखें तो मैं आपको अरुणाचल प्रदेश ले चलता हूँ। अरुणाचल प्रदेश में लैंगपोई एक एयरपोर्ट डेवलप किया जा रहा है। अरुणाचल प्रदेश रेल मार्ग से भी जुड़ा हुआ है और सड़क मार्ग भी वहाँ बहुत अच्छे हैं। और वहाँ पर छः टनल्स और छः स्ट्रेचेस सड़कों की बनाई जा रही हैं, जिससे अरुणाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर और लेह लद्दाख से आसानी से जुड़ जाएगा। अब नागालैंड को देखें, नागालैंड में भी बहुत बड़ा काम चल रहा है एक, कि वहाँ पर कनेक्टिविटी के साथ साथ हमने प्लांटेशन और इस तरह की चीज़ों को बढ़ावा दिया है। अगर आप त्रिपुरा को देखें, वहाँ बाँस मिशन में बहुत बड़ा काम चल रहा है। अगर आप देखें इसको, मिज़ोरम को देखें तो वहाँ पर भी विकास के बहुत से प्रोजेक्ट चल रहे हैं। अब क्योंकि समय उतनी अनुमति नहीं दे रहा कि मैं बहुत डिटेल में जाकर बात करूँ, लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, वो इस क्षेत्र में 2100 करोड़ 2100 करोड़ रुपया शहरी विकास के लिए और पर्यटन विकास के लिए खर्च कर रहा है। आप ये देखेंगे कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी वहाँ इस्तेमाल की जा रही है। 50 इलेक्ट्रिक बसें उस क्षेत्र में चलाई जा रही हैं ताकि वहाँ का पर्यावरण प्रदूषण से बच सके। तो कहने का अभिप्राय ये है कि ये सारी वो योजनाएँ हैं और मैं आपको बताऊँ 11,711 करोड़ रुपए लगाकर नागालैंड और उस समवर्ती जितने भी और दीमपुर में ख़ास तौर से मैं बताऊँ कोहिमा से माओ तक और फिर कोहिमा से आपके दीमपुर तक कोहिमा से माओ तक और कोहिमा से दीमपुर तक सड़क बनाई जा रही है। इससे क्या है कि दीमपुर जो कि व्यापार का एक केंद्र है, वो नागालैंड उससे आसानी से जुड़ जाएगा, राजधानी भी जुड़ जाएगी और 11,711 करोड़ रुपए का विकास कार्य यहाँ चल रहा है। तो ये मैं कुल मिला के आपको एक तस्वीर दी है पूर्वोत्तर राज्यों के विकास की। तो अगर समय इजाज़त है तो मैं और बात भी कर सकता हूँ।
नहीं, समय तो हमें इजाज़त सर नहीं दे रहा है क्योंकि दूसरा भी प्रोग्राम लाइव होना है और दूसरे भी जो एक्सपर्ट हैं वो वेट कर रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छी जानकारी रही सर कि हमने जो जो मतलब जो विभिन्न क्षेत्रीय क्षेत्रों का किस तरह से विकास हुआ, जी हमने छू लिया।
पूर्वोत्तर के सभी राज्यों को हमने छुआ है। हाँ,
लेकिन हम मैं, मैं ऐसा भी चाह रही थी, मैं क्या शिक्षार्थी शायद ऐसा चाह रही हूँ कि हम और भी क्षेत्रों को लेते, तो अगला कभी हम ऐसा प्रोग्राम रखेंगे तो इस तरह का जी एक झांकी दे सकते हैं कि हमारे पूरे देश में, जैसे अगर हम कहें गुजरात है या हमारा कश्मीर के बारे में आप कह रहे थे, और हमारे बहुत सारे क्षेत्र हैं, उत्तर प्रदेश है, उसमें जिसमें जहाँ उत्तर प्रदेश में हम बैठे हैं उसकी तो बात ही नहीं हुई।
फिर कभी प्रोग्राम मिलेगा तो हम पूरे देश की हाँ एक झांकी दे सकते हैं।
तो बहुत सारे जो देश मतलब हमारे जो देश के क्षेत्र हैं उनका विकास किस प्रकार से हुआ या हो रहा है उस पर हम बात करेंगे फिर कभी हमें टाइम मिला।
क्षेत्र हैं।
और वैसे भी इस जी।
विकास के लिए बस इतनी सी बात मैं कह के इसको समाप्त करना चाहूँगा कि विकास के लिए राजनीतिक इच्छा शक्ति चाहिए, और जो वहाँ के लोग हैं उनकी संस्कृति में कौशल पर विकास करने का हाँ बस फिर काम किया जाएगा तो बहुत जल्दी प्राप्त कर, तीव्र गति से होगा।
कौशल पर विकास किया गया क्योंकि स्किल पे अगर अ, काम कर लिया जाता है, विकास ऑटो अपने ऑटोमेटिकली अ, हाँ, हो सकता है। तो समय समय की कमी है तो अब हम अपना कार्यक्रम यहीं ख़त्म करते हैं और अगला जो इसी से संबंधित एक और लेक्चर है वो 30 तारीख को होगा अ, जो जिसमें हम अम, भा ये Azadi Ka Amrit Mahotsav जो हम ये महोत्सव मना रहे हैं उसका ही एक लेक्चर हम 30 तारीख को और कराएंगे। तो आशा करते हैं आप लोग उस प्रोग्राम को भी देखेंगे और अपने अ, जो भारत का जो गौरवपूर्ण अ, गौरवशील इतिहास है उसके उसका उसको समझ सकेंगे, उसको महसूस कर सकेंगे। धन्यवाद।
हम सबको अपने देश पर, भारतीयता पर गर्व होना चाहिए और हम सबके भीतर एक संकल्प होना चाहिए कि इस देश के विकास के लिए हम यथासंभव जो योगदान दे सकते हैं उसे देने में पीछे रहेंगे।
गर्व होना चाहिए जी। वो पीछे नहीं हटेंगे।
हाँ, देश के अमृत महोत्सव की आप सबको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।
बहुत बहुत बधाई।